आप सभी का स्वागत है सक्सेस की 98 के चैनल के ऊपर। जो भी चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के घंटे को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आपके फोन पर चला जाए और आपका एक भी क्लास बिल्कुल भी मिस ना हो, ठीक है। और आज 20 जैन का एग्जाम का दो शिफ्ट को मिलाकर टोटल 70 क्वेश्चन आप सभी के सामने लेकर आया हूं, और वो क्वेश्चन जो जेन्युइन एग्जाम में बना है, ठीक है, जो आज फर्स्ट शिफ्ट सेकंड शिफ्ट का एग्जाम देकर आए हैं वो बताएंगे कि क्वेश्चन यही था। मैं बार बार बोलता हूं, देखो एग्जाम में ना क्वेश्चन को बहुत अच्छे से पढ़ो, क्वेश्चन का लैंग्वेज जो है वो लंबा हो सकता है, लेकिन ऑलमोस्ट क्वेश्चन आपका यही था, यही आंसर आपको देकर आना था। अब ये मत देखो दो तीन लाइन का क्वेश्चन बोला गया, क्वेश्चन क्या बोल रहा है ये समझो, ये मेन चीज है। अब वहां पर क्या हो रहा है, आपको क्वेश्चन काफी आसान है लेकिन क्वेश्चन का लाइनिंग को जो है लैंग्वेज को बढ़ा दिया है। अब वहां पर आप कंफ्यूज हो जा रहे हैं क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। आप क्वेश्चन समझो, क्वेश्चन बहुत शॉर्ट है, क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है। और ये जो 70 क्वेश्चन मैं करवा रहा हूं, डिट्टो क्वेश्चन आज के दोनों शिफ्ट में एग्जाम में था। मैं चाहूं तो 80 क्वेश्चन भी करवा सकता हूं, लेकिन हाँ कुछ क्वेश्चन छूट जाते हैं, कुछ क्वेश्चन नहीं मिल पाते हैं, लेकिन जो क्वेश्चन करवाता हूं वो जेन्युइन क्वेश्चन करवाता हूं और क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट हो रहे हैं तो इसका सारा पीडीएफ आपको कहां पर मिल जाएगा, टेलीग्राम के चैनल के ऊपर, जिसका नाम क्या है आपका सक्सेस की 98 के ग्रुप पे। वहां पर आपको जो है पीडीएफ शेयर कर दिया जाएगा, जो बिल्कुल फ्री में आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं। तो फटाफट क्वेश्चन को देखते हैं और एक बार आप सभी कमेंट करना, out of this, out of 70 आप कितना स्कोर करते अगर आप आज एग्जाम में बैठे होते तो। ये पर डे अपने आप को जज करना है, 70 में कितना अगर मैं होता तो। पहला क्वेश्चन, तकला माकन रेगिस्तान जो है, डेजर्ट जो है वो कहां पर है, ये आपको बताना था। और ये कहां पर है याद रखिएगा, आप कमेंट्स करते रहना कितने आंसर आप सभी को पता था। भूमध्य सागर का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है आपका, तो आंसर क्या होगा आपका, सिसिली, ठीक है। अगला, एशियाई शेर किस देश में नहीं कहां पर पाया जाता है, ये आपसे आज एग्जाम में पूछा गया। और आपके सामने क्या था, नेशनल पार्क का जो है ऑप्शन था 4, उसमें आपके सामने एक ऑप्शन होगा आज के एग्जाम में गिरी फॉरेस्ट, और यही आपको मारकर आना था। अगला क्वेश्चन, गल्फ ऑफ स्ट्रीम की उत्पत्ति कहां से होती है, गल्फ ऑफ मैक्सिको, मैक्सिको की खाड़ी से, ठीक है, ये आपको आज ऑप्शन मारकर आना था। अगला question, author of India divide, अच्छा इंडिया डिवाइड के ऑथर कौन है, लेखक कौन है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला क्वेश्चन, भारत इंडियन नेशनल कांग्रेस की पहली महिला राष्ट्रपति अध्यक्ष कौन थी? और ये क्वेश्चन रिपीटेड है। एनी बेसेंट कब? 1917 में इनको बनाया गया था। गेटवे ऑफ इंडिया, देखो ये सब क्वेश्चन भी रिपीटेड है। गेटवे ऑफ इंडिया जो 1911 में बना था, ये सब क्वेश्चन बन रहा है भाई। गेटवे ऑफ इंडिया जो डिजाइन किया गया था किसके द्वारा? जॉर्ज विटेट। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, श्रीलंका के राष्ट्रपति का नाम पूछा गया, गोटाबाया राजापक्सा। दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी के द्वारा शुरू किए गए समाचार पत्र का नाम पूछा है, इंडियन ओपिनियन करवाया गया क्वेश्चन है आपको शाम को 4 बजे। कंप्यूटर का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? Charles Babbage. अगला क्वेश्चन, फंडामेंटल ड्यूटी किस संवैधानिक संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया जाता है? मौलिक कर्तव्य बयालीसवां अमेंडमेंट 1976 के तहत। अगला क्वेश्चन, आईपीएल 2020 में ऑरेंज कैप किसको मिला था? ऑरेंज कैप किसको मिलता है? जो सबसे ज्यादा स्कोर करता है, और जो सबसे ज्यादा विकेट लेता है उसको क्या मिलता है आपका? तो पर्पल कैप मिलता है। अच्छा, पर्पल कैप अगर आपसे पूछ दे एग्जाम में तो वो किसके पास है? साउथ अफ्रीका का बॉलर रबाडा के पास है, जिन्होंने सबसे ज्यादा विकेट लिया था। लेकिन ऑरेंज कैप किसके पास था इस बार आईपीएल का? तो केएल राहुल के पास, ठीक है। अच्छा, 20 अक्टूबर तक नीति आयोग के सीईओ कौन थे? अमिताभ कांत। स्वतंत्रता के बाद जो संवैधानिक विधानसभा के स्पीकर थे उनका नाम आपसे पूछा गया है, जीवी मावलकर। बहुत कॉमन क्वेश्चन है। अच्छा, सी लैंग्वेज का आविष्कारक आपसे पूछा गया, कौन है? डेनिस रिची। अगला क्वेश्चन, 20 अक्टूबर तक आरबीआई गवर्नर कौन थे? शशिकांत दास। अच्छा, गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है? टिटिकम। अगला, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसाधन अनुसंधान संस्थान कहां पर है, यह आपसे पूछा गया। अब यहां पर दो डाउट आपका क्लियर करूंगा। इसका आंसर क्या होगा? फिलीपींस तो होगा, यह सही है, लेकिन अगर मान लो कल आपके एग्जाम में पूछ दे राष्ट्रीय चावल अनुसंधान ये कहां पर है अनुसंधान, तो आप क्या बोलिएगा? ये आपका कटक में है, जो कहां पड़ता है? आपका उड़ीसा में। ये आप सभी याद रखिएगा। अगर आपसे मैं बार बार बोल रहा हूं, मैं आपको क्लियर कर रहा हूं, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान अगर पूछा है तो फिलीपींस होगा, अगर राष्ट्रीय पूछे तो कटक उड़ीसा में होगा, ठीक है। अगला, प्रशांत महासागर और अटलांटिक ओशन से क्या जोड़ता है? तो पनामा कैनल जोड़ता है। अगला, 1921 में अल्बर्ट आइंस्टाइन को किस क्षेत्र में एक महान पुरस्कार मिला था? महान मतलब नोबेल पुरस्कार दिया गया था, किस क्षेत्र में? फिजिक्स के क्षेत्र में। अगला, मोबाइल टावरों के विकिरण स्तर की जांच करने के लिए किस वेब पोर्टल को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भारत सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया था? क्या नाम था? Tarang Sanchar dot G O V dot in. अगला क्वेश्चन, गैलापागोस समूह द्वीप के संस्थापक कौन है? Charles Darwin. अगला क्वेश्चन, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र कहां पर स्थित है? नई दिल्ली में। 2007 में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार किसको दिया गया था, यह आपसे पूछा था, ठीक है, और ये दो लोगों को दिया गया था, याद रखिएगा, intergovernmental panel on climate change इनको और एक एल्बर्ट अर्नोल्ड को, ठीक है, ये दो लोगों को, दो लोगों मतलब ये तो संस्था है और ये संगठन बोल सकते हो और एक व्यक्ति को, ठीक है, दो लोगों, दो के पास गया था। अगला, होमो स्पेंस शब्द का पहला बार ये किसके द्वारा दिया गया था? ये वर्ड तो काल, और एक बात और, ये क्वेश्चन भी आपको शाम को चार बजे वाले क्लास में करवाया गया था, कास्ट लिनियस के द्वारा दिया गया था सत्रह सौ अंठावन में। अगला क्वेश्चन, एक क्वेश्चन ये था आपका, ये क्वेश्चन बहुत बड़ा था, ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन ऐसा नहीं था, लेकिन आंसर यही था, क्वेश्चन बोल यही रहा था, क्वेश्चन आपका बोल रहा था कि जो बीपीएल महिला है, जो गरीब महिला है, क्वेश्चन ऐसे लंबा चौड़ा बढ़ा चढ़ाकर आपको बेवकूफ बना रहा था, उनको खाना बनाने के लिए मुफ्त एलपीजी कनेक्शन दिया गया था किस योजना के तहत, और आपको बस बोल यही रहा था, बस आपको बेवकूफ बनाकर डरा रहा था, क्वेश्चन बहुत बड़ा देकर। उस योजना का नाम क्या है? प्रधानमंत्री उज्जवल योजना, ठीक है, ये आपको सही मार रहा था। राजनीतिक क्षेत्र में, पॉलिटिक्स के क्षेत्र में पद्म विभूषण अवार्ड 2020 में किसको दिया गया? अच्छा, पद्म विभूषण अवार्ड 2020 में कितने लोगों को दिया गया? अगर ये पूछता तो सात लोगों को। राजनीतिक के क्षेत्र में तीन लोगों को दिया गया, नाम क्या क्या है? सुषमा स्वराज, जॉर्ज फर्नांडिस और अरुण जेटली जी को। अगला क्वेश्चन, एक क्वेश्चन ये था आपका, असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों के लिए पेंशन योजना का नाम बताना था आपको, अटल पेंशन योजना। ये क्वेश्चन भी बड़ा था लेकिन बोल यही रहा था, ठीक है। तो एग्जाम में कम से कम क्वेश्चन को बड़ा देखकर, लैंग्वेज देखकर मत डरो, क्वेश्चन समझो, क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आपसे। और ये 9 मई 2015 को ये योजना लॉन्च किया गया था, अटल पेंशन योजना। आजादी के बाद कौन घटक, कौन विधानसभा का पहला अध्यक्ष था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। सुपर नेटवर्क किसको बोलते हैं? इंटरनेट प्रोटोकॉल आईपी को, ठीक है। पूर्वी तट पर जो बंदरगाह स्थित नहीं है, चार बंदरगाह का नाम दिया गया था, जो स्थित नहीं है वो आपसे पूछा था। और ऑप्शन में आपका क्या था आज? कंडाला पोर्ट। और ये कहां पड़ता है? ये गुजरात में पड़ता है। और गुजरात इंडिया के मैप में कहां पर है भाई? तो पश्चिम की तरफ है। तो ये आंसर क्या होता आपका? ये आंसर होता आज का। अच्छा, ब्रिक्स का सदस्य कौन नहीं है ये आपसे पूछा था। तो आपके ऑप्शन में आज क्या था? श्रीलंका। ये आपको मारकर आना था आज। बी से ब्राजील, आर से रसिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से साउथ अफ्रीका। ग्रहों की गति, ग्रहों को, ग्रह, ग्रहों की गति के नियम किसने दिए थे? जॉनस केपलर ने। अच्छा, एक क्वेश्चन ये घुमा फिरा कर पूछा, लंबा चौड़ा कर कर बेवकूफ बनाने के लिए। राम प्रसाद बिस्मिल को 19 दिसंबर 1927 को अंग्रेजों के द्वारा फांसी दिया गया था ना, किस चीज के लिए? तो आपको पता है ना, जो ट्रेन का चोरी हुआ था काकोरी, उसके लिए। इंडिया का पहला सैटेलाइट क्या है? आर्यभट्ट। कब लॉन्च किया गया? 19 अप्रैल 1975 को। ये सारे क्वेश्चन बने। दुनिया में सबसे बड़ा कॉपी का उत्पादन कहां पर होता है? ब्राजील में। ठीक है, अगला, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना किससे संबंधित है ये पूछा था आपसे। तो राष्ट्रीय राजमार्ग नेटवर्क को जोड़ने के लिए, और ये चार राज्य को जोड़ता है, दिल्ली, कलकत्ता, मुंबई, चेन्नई, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, भारत में कुल परमाणु ऊर्जा संयंत्र कितने हैं? सात। टोटल सात न्यूक्लियर पावर प्लांट है। और न्यूक्लियर रिएक्टर पूछे तो ये पूछ चुका है, हालांकि ये बाईस, और ये क्वेश्चन भी रिपीटेड है। निम्नलिखित में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ये आपसे पूछा है। ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा नहीं है? लिनक्स है, माइक्रोसॉफ्ट है, ठीक है, आपको पता है भाई, आसान क्वेश्चन था आपका। अगला, त्रय के कानून, त्रय का नियम जो है वो किसके द्वारा दिया गया था, ये पूछा था आपसे। काला पानी किसको कहा जाता है? अंडमान निकोबार को। एक क्वेश्चन हमारा ये था, क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को भी बढ़ा चढ़ा कर पूछा था कि महात्मा गांधी जी के द्वारा 1909 में यात्रा करते समय कौन सा किताब जो है वो महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखा गया था, जब उसमें क्या जिक्र किया गया था? उसमें जिक्र किया गया था आपका कि भारत को लड़ना है अंग्रेजों के खिलाफ, हिंदी स्वराज और Indian home rule in the year London. ठीक है, तो क्या नाम था आपका उस पुस्तक का? हिंदी स्वराज पुस्तक या आपका अखबार बोल सकते हो। अगला एक क्वेश्चन ये था आपका आज के एग्जाम में, आयोनिक बंधन यानी बॉन्ड के विशेषता पूछा था आपसे, पानी में घुलनशील होता है। मध्य प्रदेश का नेशनल गेम आपसे एग्जाम में ये पूछा था ना, मलखम जो है वो किस राज्य का राष्ट्र खेल है? मध्य, मध्य प्रदेश। अच्छा, यूएनईपी का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर इंडिया में कहां पर है? नई दिल्ली में।
राष्ट्रीय टीबी कार्यक्रम भारत में कब चलाया गया था? उन्नीस सौ बासठ में। सरकार ने 2021 में कितने किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्गों को पूरा करने का लक्ष्य रखा है? क्या माना था ऑप्शन में आज आपको? ग्यारह हजार पर टिक मारना था। सोलह हजार भी था ऑप्शन में आज, ग्यारह हजार पर टिक मारना था। कहां पर पहली बार इंटरपोल की स्थापना के लिए मीटिंग हुई थी? यह क्वेश्चन आपका था। इसका आंसर आप सभी कमेंट कर कर बताइएगा। बहुत लोग बोल रहे हैं इंटरपोल का राजधानी पूछा था, बिल्कुल नहीं, आज के एग्जाम में इंटरपोल का राजधानी नहीं पूछा था। आपसे यह पूछा था कि इंटरपोल जब बनने से पहले स्थापना के वक्त इसका मीटिंग कहां पर हुआ था। रात को आठ बजे के बाद किस मंदिर में महिलाओं को जाने का अनुमति नहीं है? चार मंदिर के नाम दिए गए थे, उसमें नाम था सबरीमाला टेम्पल का, और ये आपका आज का सही आंसर था। कौन सा वीडियो फाइल एक्सटेंशन नहीं है? MP four video file, MKV video file है, window media player video file, JPEG photo के लिए इस्तेमाल करते हैं एक्सटेंशन। तो आंसर क्या होगा? जेपीईजी वीडियो फाइल एक्सटेंशन नहीं है। परमाणु बम से संबंधित वैज्ञानिक का नाम कौन सा है? चार ऑप्शन थे, एक ये आपकी आज के एग्जाम में था जो सही आंसर था। हाइड्रोजन का पावर किससे मापते हैं? पीएच स्केल से। एक क्वेश्चन घुमा फिरा कर कुछ दिन पहले पूछा था, चंद्रकांता किताब किसके द्वारा लिखा गया? आज पूछा गया देवी नंदन खत्री के द्वारा कौन सा पुस्तक लिखा गया? ऑप्शन में था चंद्रकांता। तो ये सारे क्वेश्चन रिपीटेड हैं। फंडामेंटल राइट यानी मौलिक अधिकार किस देश से लिया गया है? यूएसए से, भारतीय संविधान में। महात्मा गांधी क्वेश्चन रिपीटेड है। दक्षिण अफ्रीका से वापस आने के बाद किस विश्वविद्यालय में भाषण दिए थे? तो बीएचयू में चार फरवरी 1916 को। अगला एक क्वेश्चन ये था, यूनेस्को विश्व विरासत स्थल उन्नीस सौ तिरासी में जो उस्ताद अहमद लाहौरी के द्वारा डिजाइन किया गया था उसका नाम क्या था उस विरासत का? तो ताजमहल का डिजाइन किया गया था उस्ताद अहमद लाहौरी के द्वारा, जिसको ताजमहल को उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। ठीक है, अगला, सुप्रीम कोर्ट गिरफ्तारी के विरोध में कौन सी रिट जारी करती है? यह आपसे पूछा आज के एग्जाम में। लक्षद्वीप का भाषा क्या है? मलयालम, मलयालम। कैल्शियम ऑक्साइड का दूसरा नाम क्या है? क्विक लाइम बोल सकते हो या बर्न्ट लाइम, हालांकि ऑप्शन में आज क्विक लाइम था, दोनों सही है। अगला, यक्षगान नृत्य किस राज्य का है? कर्नाटका का। 2019 में इसरो ने किस स्थान से 28 उपग्रह लॉन्च किया था? Satish space, Satish Dhawan space centre Andhra Pradesh से। अगला, प्लास्टर ऑफ पेरिस खिलौना बनाने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं? ऑप्शन में था प्लास्टर ऑफ पेरिस, ये सही करना था आपको। चूहा छेद खनन किस राज्य में? मेघालय में। अगला, वनों की कटाई को कम करने के लिए वैज्ञानिक को नोबेल पुरस्कार दिया गया था, उनका नाम क्या है? ये ऑप्शन में आज था, क्या नाम है? वंगारी मथाई। अगला क्वेश्चन, आईसीसी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 15 जून 1919 में, 1909 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? दुबई में, ठीक है। 16 जनवरी इधर 19 में फ्रेंच गियाना से कौन सा उपग्रह लॉन्च किया गया था? जी से थर्टी, ठीक है। एक क्वेश्चन, किसका जीवनी है ये? The nice guy who finished first, ये किसका बायोग्राफी है? राहुल द्रविड़ का। ये सही आंसर था आपका। सारनाथ और गया को जोड़ने के लिए भारत सरकार के द्वारा कौन सी ट्रेन शुरू की गई है? ये क्वेश्चन था आज का। अगला, नेशनल राष्ट्र जलमार्ग 2 किस नदी पर बना है? रिपीटेड क्वेश्चन, ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर। जिन्होंने दर उन्नीस में पर्यावरण के क्षेत्र नोबेल पुरस्कार जीता है, नाम क्या? दो लोगों को, माइकल ई मन और वॉरेन एम वॉशिंगटन को मिला है। ये 70 क्वेश्चन आपको दिखाया है मैंने, जो आज के रियल क्वेश्चन है। आपको बताना है आउट ऑफ 70 आप कितने आंसर सही कर पाते अगर एग्जाम में बैठे होते तो। और इसका सारा PDF क्लास के खत, अभी क्लास के जस्ट 7 से 8 मिनट के बाद जाकर आप सभी जो है सक्सेस की 98 के ग्रुप से आप सभी डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। और क्लास अच्छा लगता है तो एक लाइक और एक शेयर आप सभी की तरफ से हमारे मेहनत के लिए तो बनता है भाई लोग।